यह जो bihar की सरकार है और भारत की भी सरकार, दोनों सरकार संवेदनहीन है। ये कोई भी आंदोलन कीजिएगा, बात कीजिएगा, ये लोग सुनने वाला, ये लोग केवल मीठा मीठा बोलता है। नहीं लोग मानेगा तो पार्टी में प्रोग्राम भी बन रहा है कि बहुत बड़ा जन आंदोलन शुरू होगा, नेता का प्रोग्राम बन रहा है। बहुत झूठ सच बोलते बोलते लोग देख लिया, 15 बरस 16 साल कम समय नहीं होता है। इन लोग को अगर करना होता तो कोई काम बाकी नहीं रहता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं headlines Bihar और मैं आपके साथ हूं अमितेश भारद्वाज। अभी मैं मौजूद हूं मनोज कुमार यादव जो कि कल्याणपुर के राजद से विधायक हैं, उनके साथ एक खास बातचीत करते हैं। बाढ़ की समस्या को लेकर के पूर्वी चंपारण के काफ़ी सुदूरवर्ती इलाके, खास करके उन गरीब तबके के जनता जो कि काफ़ी आक्रोश में है, जो मदद मिलनी चाहिए वो मदद सरकार या जिला प्रशासन के द्वारा उन लोगों को मिल नहीं पाया है। तो आइए मैं विधायक जी से ही स्वयं जानता हूँ कि इनके विधानसभा के साथ साथ इस ज़िले की क्या स्थिति बनी हुई है। सबसे पहले तो headlines Bihar पे स्वागत है सर आपका।
आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।
तीन बार बाढ़ पूर्वी चंपारण के साथ लगभग पूरे bihar को अपने आगोश में ले चुकी है। आपके विधानसभा में क्या स्थिति बनी हुई है, साथ ही जिला प्रशासन एवं सरकार के द्वारा आम जनता को कैसी मदद मिल पा रही है, किस प्रकार का प्रशासन या सरकार सहयोग कर रहा है?
आज प्रभारी मंत्री जो हम लोग के जिला के हैं सुनील बाबू, बाढ़ का समीक्षा करने आए। एक बार और हुआ था समीक्षा का, हम लोग सब लोग अपने डिटेल, बाढ़ से तो क्षति है ही है चंपारण में, भयानक है, हर साल होता है, इस बार और ज़्यादा तबाही है। हम लोग के यहाँ कल्याणपुर में बाढ़ तो उतना नहीं आता, लेकिन इस बार इतना पानी हुआ है, जल जमाव, कि जो बिचड़ा था वो ख़त्म हो गया, जो लोग रोपा वो धान गल गया, बहुत जगह रोपनी होबे। तो हम लोग प्रभारी मंत्री से मांग किए थे, सब लोग किए थे, हर पार्टी के विधायक लोग, jdu भाजपा के लोग भी समर्थन किए थे हम लोगों के बात का, कि जहाँ जहाँ बारिश से जल जमाव से जो क्षति हो गया है तो फसल लगा ही नहीं तो उसका मुआवजा भी, तो उसको भी जो बाढ़ का सुविधा मिलता है। प्रभारी मंत्री से हम लोग मांग किए थे कि भाई सरकार से जहाँ जहाँ पानी का लगाव, पानी के चलते जल जमाव के चलते समस्या होगा, उस किसान को भी, वहाँ के जो भी लोग हैं, मेरे यहाँ खासकर कल्याणपुर में जल जमाव का भयानक है तांडव, उसको भी बाढ़ ऐसा मुआवजा सुविधा मिले। बाढ़ है वहाँ तो मिलना ही चाहिए, लेकिन जहाँ बाढ़ नहीं है वहाँ जल जमाव से बाढ़ से भी भयानक गड़बड़ी हुआ है, वहाँ भी मिलना चाहिए, हम लोग मांग किए थे।
साथ ही साथ क्षेत्र में कवरेज के दौरान हम लोगों ने देखा था सड़क और बिजली की भी स्थिति काफ़ी गंभीर बनी हुई है आपके विधानसभा में। सड़क काफ़ी टूटी हुई है, तो क्या उसके मरम्मत को लेकर के साथ ही बिजली का जो परेशानियां आम जनमानस को झेलना पड़ रहा है उसको सुचारू रूप से पुनः संचालित करने के लिए, ठीक करने के लिए आप लगातार प्रयासरत भी हैं, तो क्या जिला प्रशासन या सरकार से आपके स्तर पे जो बातचीत हुई है तो कब तक आश्वासन मिला है कि इन सारे चीज़ों को फिर पहले की तरह सुचारू रूप से ठीक कर लिया जाएगा और पुनः उन आम जनता या आम जनमानस की ज़िंदगियाँ पहले की तरह पटरी पर लौट आएंगी?
बारिश के चलते, बाढ़ के चलते रोड का हालत ख़राब हो गया। दर्जनों दर्जन रोड चलने के लायक। बहुत सारा हम लोग कलेक्टर को लिख के दिए थे, जो REO के स्कूटी इंजीनियर हैं, PW के, सब लोग हम लोग दिए थे। बहुत जगह मोटरेबल भी हुआ है, रोड़ा रख के थोड़ा कम चलाऊँ बनाया गया। अभी बहुत जगह हालत ख़राब है, सब लोग लिख के दिए हैं। अभी 50% 40% हुआ है, अभी सब बाकी है। सब में आश्वासन मिला है कि सब होगा, हो भी रहा है। अब देखिए उसमें कितना हो रहा है। बिजली का हालत तो ख़राब है। अब सब जगह बिजली का खंभा लग गया, पोल लग गया, तार लग गया, सब लोग बिजली यूज भी करना चाह रहा है। लेकिन अभी पावर हाउस का संख्या हमारे कोटुए में है। पावर हाउस का यह हालत है कि बोल रहा था कि अगर लगातार बिजली रह जाए 8 घंटा तो वहाँ का सब जल के गल के गिर जाएगा। 33,000 का तार जर्जर है, अभी महीनों से बदला रहा है, अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। तो पावर हाउस को बढ़वाना है हर जगह, दो हो जाए। हम लोग भी लिख के दिए हैं कि एक कोटवा में एक्स्ट्रा पावर हाउस हो क्या है कि बहुत ज़्यादा लोड बढ़ गया, उससे काम नहीं चल रहा है। ये सब हम लोग लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, कर रहे हैं, कुछ हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। सरकार का हाल है, छुपा हुआ नहीं है। सरकार केवल आश्वासन पर हम लोग को चला रहा है। विधानसभा में भी आश्वासन लीजिए, यहाँ भी आश्वासन सुनिए। हम तो बजटीय सत्र में बोले भी थे कि बिजली का क्या हाल है, लेकिन हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि जल्द से जल्द ये सब ठीक सुचारू रूप से हो। हम लोग दबाव बना रहे हैं पदाधिकारी पर, प्रभारी मंत्री पर, संबंधित जो भी पदाधिकारी हैं सभी लोगों को लिखित रूप से, मौखिक भी हम लोग दबाव बना रहे हैं कि जल्द से जल्द दुरुस्त किया जाए।
नगर निगम के कर्मियों के द्वारा पूरे bihar में हड़ताल किया गया है, जिसको लेकर के सारे शहरों की, नगरों की स्थिति काफ़ी दयनीय बनी हुई है। एक तो बाढ़ की मार, उस पे से कचरा की सफाई नहीं हो पा रही है, जिससे सारे सीवर्स बंद हो गए हैं, नाले जाम पड़े हुए हैं, साथ ही गंदगियों का अंबार लगा हुआ है। आपकी पार्टी ने भी पूर्ण रूप से नगर निगम कर्मियों के हड़ताल का समर्थन भी किया है। साथ ही सरकार में शामिल जीतन राम मांझी का भी एक स्टेटमेंट आज आया है जनता दरबार के दौरान कि हम भी नगर निगम के कर्मियों का पूर्ण समर्थन करते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें कर्मियों को समझना चाहिए और हड़ताल ख़त्म कर सरकार के आश्वासन पे पुनः उन्हें अपने काम पे लौट जाना चाहिए। तो क्या ये मान लिया जाए कि सरकार उस लेवल पे बर्ता करके इन लोगों का जो भी मांग है उसको पूरे करने में सक्षम नहीं है, या इनका जो हक या अधिकार है? क्योंकि एक बेसमेंट पे जो देखा जाए सबसे निचले स्तर पे जनमानस का सेवा करना, शहरों को साफ सफाई रखना, एक सौंदर्यीकरण बना के रखना, उनमें काफ़ी अहम योगदान होता है नगर निगम कर्मियों का। तो सरकार इस चीज़ को काफ़ी एक्टिव रूप से नहीं ले रही है। तो क्या आपकी पार्टी या आप अपने स्तर पे आप लोग उनके मांग को एक आंदोलन के रूप में तेज करेंगे जिससे उन लोगों को सही हक मिल सके?
यह जो bihar की सरकार है और भारत की भी सरकार, दोनों सरकार संवेदनहीन है। ये कोई भी आंदोलन कीजिएगा, बात कीजिएगा, ये लोग सुनने वाला, ये लोग केवल मीठा मीठा बोलता है, मीठा बोलेगा, आश्वासन देगा, झूठ साँच बोलेगा लोग, जुमला बोलेगा लोग। ये लोग गरीब विरोधी सरकार है, ये लोग गरीब का दुख दर्द समझता, ये लोग सब 5 स्टार वाला है, हवाई जहाज वाला। ये लोग को लगता है कि सब जहाँ वो लोग रहता है वहाँ तो बहुत व्यवस्था बनी है, वो लोग कहते हैं पूरा देश में ऐसा ही है। हम लोग पहले से भी बोलते थे, हमारे नेता भी बोलते थे, गरीबों के महानायक आदरणीय lalu prasad yadav जी शुरू में बोले थे, और तेजस्वी जी भी बार बार बोलते हैं, और हम लोग भी बोलते हैं कि भाजपा की जो सरकार है और jdu की, ये दोनों सरकार गरीब विरोधी है, जनता का विरोधी है, जन विरोधी है, नौजवान का विरोधी है, छात्र का विरोधी है, मजदूर का विरोधी है, किसान का विरोधी है, किसी का हमदर्द ये लोग नहीं है। हम लोग बोलते थे तो लोगों को लगता था कि लोग विरोधी है इसीलिए ये सब बात, लेकिन जब सब लोगों पर पड़ रहा है, नगर निगम का ही नहीं, हर जगह यही हाल है। सब लोग हाहाकार है, बेरोजगारी में है, तबाही में है, आंदोलन कर रहे हैं तो लाठी चल रहा है, डंडा चल रहा है, पकड़ के जेल भेज दे रहा है, FIR कर दे रहा है। कोई सुनने वाला, जब वोट था तो इन लोगों का बात दूसरा था, जब वोट हो गया, जब उन लोग का राजपाट आ गया तो सब बात ये लोग भूल गया है। ऐसे मेरे जो सुप्रीमो हैं हम लोग के पार्टी के विरोधी दल के नेता आदरणीय tejashwi yadav जी, वो बोले थे कि 10 लाख हम रोजगार देंगे, तो ये लोग बोला कि हम लोग 19 लाख देंगे। मिला है कहीं? आप भी नौजवान हैं, कहीं बात कर लीजिए, जाके रोड पर जाइए, कहीं चौक चौराहा पर, किसी स्कूल में, कॉलेज में, कहीं कोचिंग संस्थान में, जो क्या जवाब लोग ये लोग बोलता है केवल, करता नहीं है। यह सब लोग समझ गए हैं। और हम लोग जो बोल रहे हैं बात, वह बात आम आदमी बोल रहा है। आप जाइए यहाँ से निकल के किसी चौराहे पर खड़ा हो जाइए जिसका कपड़ा फटा हो, जो आपको दिखाई पड़े कि सबसे सीधा साधा है, पढ़ा लिखा नहीं है, रिक्शा चलाने वाला हो, ठेला चलाने वाला हो, मजदूर हो, कोई मिट्टी काटने वाला हो, सब्जी बेचने वाला, पूछिएगा तो जो हम बात बोल रहे हैं उससे बढ़िया बात वो लोग बता देगा कि सरकार कैसे चल रहा है हिटलर शाही में। कोई किसी का सुनने वाला नहीं है, लोग तो इमाम है। और हम लोग भी उन लोग के साथ खड़ा है, हम लोग लड़ रहे हैं। और जब नहीं लोग मानेगा तो पार्टी में प्रोग्राम भी बन रहा है कि बहुत बड़ा जन आंदोलन शुरू होगा। नेता का प्रोग्राम बन रहा है कि लोगों के साथ हम लोग खड़ा हैं, हम लोग लड़ रहे हैं, लोगों को ये पता लगना चाहिए। उसके लिए व्यापक रूप से आंदोलन, जेल भरो आंदोलन, लड़ाई, जिला वाइज सम्मेलन, ये सब तैयारी हो रहा है कि हम लोग करेंगे। हम लोग इन लोगों को बाध्य कर देंगे कि ये लोग जो झूठ बोल के शासन में आया तो ये लोग काम करेगा, नहीं तो सत्ता छोड़ के भाग जाएगा। ऐसा परिस्थिति हम लोग ला देंगे।
सरकार में बैठे लोग जैसे jdu के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं उपेंद्र कुशवाहा, उनका ट्वीट और बयान आता है कि अफसरशाही इस सरकार में चरम सीमा पर है। साथ ही साथ आपने बताया कि बेरोज़गारी, महंगाई, इन सब को लेकर के केंद्र सरकार के साथ साथ bihar सरकार जो बार बार डबल इंजन सरकार की बातें चुनाव से लेकर के अभी तक चली आ रही हैं, इन सारे मुद्दे पे सरकार कहीं ना कहीं आम जनमानस के रूप में देखा जाए, वो सब्जियां हो, डीजल हो, पेट्रोल हो, गैस सिलेंडर हो, हर एक स्तर पे काफ़ी फेल्योर नज़र आ रही है, जिसको लेकर के आम जनमानस में काफ़ी नाराज़गी भी है। तो क्या राजद पार्टी या उनके विधायक इस चीज़ को लेकर के एक बड़ी तैयारी चल रही है? जैसे कि यूपीए की सरकार हुआ करती थी तो उस समय भाजपा वाले सिलेंडर लेकर के प्याज के मालाएं पहन करके रोड पे आते थे, तो क्या वैसी कुछ तैयारी चल रही है पार्टी से?
देखिए हम बता रहे हैं, सुनिए ना, हम समझ गए आपका बात, सुनिए ना, चल रही है, हम लोग लड़ रहे हैं। इसके पहले भी हुआ था महंगाई के विरोध में पूरे ब्लॉक स्तर पर पूरे bihar में हम लोग प्रदर्शन किए थे और जनता का अपार समर्थन भी मिला था। महंगाई का क्या आलम है, आप घर पर जाइएगा, जो लोग शादीशुदा हैं, जिनको परिवार का जिम्मेवारी है, अगर कोई अच्छा नौकरी भी कर रहे हैं, उन लोग को भी अपना भात दाल और परिवार चलाना संभव, आम आदमी का छोड़ दीजिए, जो लोग पदाधिकारी हैं, जो छोटे बिजनेसमैन हैं, चाहे कोई छोटा छोटा जो रोजगार कर रहा है, कोई प्राइवेट नौकरी में है, उन लोग भी पाप पाप कर रहा है। किसी को सब्जी है तो तेल नहीं है, तो फी नहीं है, मतलब बहुत समस्या है, इतना महंगाई बढ़ गया, 1000 से ऊपर गैस सिलेंडर का दाम हो गया है, 100 से पार हो गया डीजल पेट्रोल, 100 100 हो रहा था, 100 से ज़्यादा भी हो गया। और ये लोग सुनने के लिए तैयार नहीं है। अभी भी ये लोग भरमा रहा है, बोल रहा है 10 गो झूठ साँच।
आम आदमी को कितना जीवन चलाना कठिन हो गया है, ये तो जाइएगा कहीं तब पूछे, बोलता रहे आपको, जाके पूछिए रिक्शा वाला से, ठेला वाला से, सब्जी बेचने वाला से, जो कैसे उसका परिवार चल रहा है, किसान से, कोई मजदूर है उससे, जो चाहे खेतीहर लोग जाएँ, छोटा छोटा खेती बाड़ी करने वाले, सबका हालत खराब है। और सरकार कान में तेल डाल के सो गई है, कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। ये लोग 5 स्टार वाले हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैन का ये लोग सरकार है, उसी का भलाई लोग देखता है। इस सरकार में <clears throat> आम आदमी फटेहाल है और अडानी अंबानी बड़े बड़े जो लोग हैं वो लोग खुशहाल हैं, उनका संपत्ति में बहुत उछाल आ रहा है, उन लोग को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आम आदमी, जब आम आदमी को तकलीफ हो जाता है, और आम आदमी में इतना ताकत है, किसान में, मजदूर में, नौजवान में, छात्र में, कि जो जो लोग आम आदमी को जो मजाक बनाया है, आम आदमी पर जो जुमलेबाजी किया है, जो आम आदमी को इंसान नहीं बुझा है, जो सत्ता के नशा में सब बात भुला गया, उसका हालत बहुत ख़राब होता है। बड़े बड़े शहंशाह, बादशाह, बड़े बड़े हिटलर जैसे शासक लोग, जब आम आदमी उब गया, जब आम आदमी विरोध कर दिया, तो उन लोगों का सूरज अस्त हो गया और मिट्टी में ये लोग मिल गए। लोग बड़े बड़े लोग, राजा महाराजा, बड़े बड़े लीडर लोग, जो लोग गरीब का बात नहीं समझा, ये लोग का भी बुरा हाल होने वाला है। और डबल इंजन के सरकार को जनता माफ़ नहीं करेगी। डबल इंजन गरीब विरोधी है, गरीब का शोषण करने वाला। बहुत झूठ साच बोलते बोलते लोग देख लिया, 15 बरस 16 साल कम समय नहीं होता है। इन लोग को अगर करना होता तो कोई काम बाकी नहीं रहता, इन लोग से होने वाला नहीं है। Bihar में बदलाव जरूरी है, आम आदमी का आवाज़ है, बदलाव होगा तभी विकास होगा, तभी समस्या का समाधान।
अभी आप देख रहे थे हमारे साथ कल्याणपुर के विधायक मनोज कुमार यादव, जो कि एक युवा राजद के नेता भी हैं, काफ़ी एक्टिव भी हैं पार्टी में, संगठन में भी। उनका स्पष्ट तौर पे ये कहना है कि सरकार वो डबल इंजन की सरकार, चाहे Bihar की सरकार हो या केंद्र की सरकार, पढ़ाई, कमाई, सिंचाई, रोजगार, इन सब जो मुद्दे हमारे आदरणीय नेता tejashwi yadav के द्वारा विधानसभा चुनाव के दौरान कहा गया था, उन सारे स्थिति पे फेल्योर है। कहीं कोई अफसरशाही पे लगाम नहीं दिख रही है। साथ ही साथ सरकार में शामिल सभी दलों का भी बयान जो आता है वो आयो दिन एक दूसरे से मैच नहीं करता, मेल नहीं करता, हमेशा पलट ही बयान आता है, जिसे स्पष्ट तौर पे ये देखा जा सकता है कि कारपोरेट को साथ ही साथ बड़े घराने वाले को जो होटलों में बैठने वाले, आम जन के बीच बैठने वाले नहीं बल्कि 5 स्टार होटलों में बैठने वाले लोगों की सरकार चल रही है। साथ ही साथ महंगाई पे, बेरोज़गारी पे या आम जनमानस के लिए, आम जनता के लिए जो भी ज़रूरतें होंगी उनका आवाज़ विपक्ष, साथ ही साथ राजद विधानसभा में हो, सड़कों पे हो या अपने प्रखंड से लेकर पंचायत से लेकर राज्यवार तरीके से हो, उठाती रहेगी, आंदोलन को चलाती रहेगी। और हमारे साथ कारपोरेट घराना नहीं है, बल्कि हमारे साथ आम जनता, ग्रामीण सुदूर वर्ग के जो आम जनमानस हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उनका प्यार और आशीर्वाद हम पे और हमारे पार्टी पे बना हुआ है। और ये चोर दरवाजे से जो सरकार आई है, इसका एक न एक दिन हिटलर की तरह समाप्ति होना निश्चित है, तय है। आने वाले समय में हमारी सरकार bihar में निश्चित रूप से बनेगी और एक युवा नेता के रूप में मुख्यमंत्री पूरे प्रदेश को मिलेगा, जो कि कमाई, सिंचाई, रोजगार, हर एक मुद्दे पे आम जनमानस को काफ़ी आगे तक ले जाएगा। जो bihar गौतम बुद्ध की bihar हुआ करती थी, सम्राट अशोक की bihar हुआ करती थी, उस bihar के गौरव को लौटाने के लिए, उस bihar के गौरव को फिर से एक बार शीर्ष स्तर पर पहुँचाने के लिए हमारी पार्टी और हमारी नेता हमेशा तत्पर रहेंगे। आप बने रहें हमारे साथ और देखते रहें हेडलाइंस।